नमस्कार दोस्तो जमीन यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ मनोज दोस्तो जिला महंद्रगड के किसान भाईयों के लिए जिला बागवाने कारियाले नारनोल दुवारा MIDH स्कीम के तहत सबसीडी पर सबजिया लगाने की एक स्कीम चलाई जा रही है जिसमें 8000 रुपए परती एकड की दर से सबसीडी दी जाएगी जो इच्छू किसान भाईयों वो आविदन कर सकते हैं इस आविदन के संब्द में मैं संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के मादम से देने की कोशिश करूँगा आता है आप वीडियो को अंत तक देखिएगा जिला महंदरगड के किसान भाईयों के लिए बागवानी विभाग के ओर से MIDH स्कीम के तैत विभागे सबसीडी के लिए पहले आओ पहले पाओ के आधार पर आविदन लिये जा रहे हैं यह आविदन 6 सितंबर 2018 से सुरू हो चुके हैं और जो विभाग का टारगेट है वो पूरा होने तक ही यह आविदन स्विकार किये जाएंगे अता है इच्छू किसान भाई जल्द से जल्द आविदन कर दें इस स्कीम का लाब लेने के लिए जो आवस्चक दस्तावेज होंगे वो है पूरण भरा हुआ किसान का आविदन पत्तर एक पासपोर्ट साइज फोटो रासन कार्ड या बिजली के बिल की फोटो कोपी आधार कार्ड की फोटो कोपी जमाबंदी फर्द या इंतकाल की फोटो कोपी या पत्वारी द्वारा आविदन पत्तर पर जमीन की तस्तिक करें बैंक खाते की फोटो कोपी जिसमें किसान का नाम, पता, खाता संख्या, बैंक ब्रांच का नाम, वाइफसी कोड साफ साफ अक्षरों में अंकित हो और साथ ही बैंक खाता धारक का खाता आधार कार्ड से लिंक भी होना चाहिए यहां एक बात यह भी बता दूँ कि जिन पांच बैंकों का गत वर्स SBI में विले हुआ है उनके जो खाता धारक हैं वो अपनी नई पासबुक बैंक से जारी करवा करके उसकी फोटो कोपी ही दें नई पासबुक की फोटो कोपी देने पर ही उनका आवेदन पत्र स्विकार किया जाएगा अनुसुचित जाती के जो भाई किसान भाई हैं वो अपना अनुसुचित जाती के परमान पत्र की कोपी आवेदन पत्र के साथ लगाएं बागवानी विभाग दुआरा कुछ बीज कमपनिया हैं सुचिबद की गई हैं उनी का बीज आप लोगों खरिबना होगा उनके नाम स्क्रीन पर दिये गए हैं वो हैं मैसर्स सोनला लगरवाल मैसर्स अजेंटा इंडिया लिमेटिड मैसर्स क्लैस सीड्स प्राइवेट लिमेटिड मैसर्स वलनेक्सर सीड्स इंडिया प्राइवेट लिमेटिड मैसर्स मेटा लिक्स लाइफ साइन्स लिमेटिड मैसर्स नोबल सीड्स प्राइवेट लिमेटिड मैसर्स एनस्सी मैसर इस आवेदन के लिए कुछ नियम वे सर्ते भी हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ पहली सर्त ये है कि एक किसान को कम से कम चार कनाल के रिए यानि कि आधा एकड के लिए सोलहाजार का अनुदान ही दिया जाएगा। किसान को संकर किस्मों का बीज विवाग द्वारा पर्मट जारी होने के बाद पर्मिट पर दर्साई गई परती एकड बीज की दर्क के इसाब से हर्याना बीज विकास निगम के बिकरी केंद्रों से नगद अदाईगी करके ही लेना होगा। सरकारी दुकान से बीज लेने के बाद किसान को पका बिल बागवानी कारियाले में जमा करवाना होगा। जबकि बिल की फोटोकोपी अपने पास रखनी होगी वर किसान भाई बिजाई के वाद बीजों के जो खाली रेपर हैं उनको भी समाल कर रखें सरकारी दुकान से बीज लेने के बाद किसान को 40 दिन के अंदर अंदर नरसरी तैयार करके अपने खेट में फसल की रोपाई करने के उपरान्त मोबाईल फोन से बागवानी कारियाले को सुचित करना होगा ताकि किसान के खेट की फोटोग्राफी करके जीपिएस आधार अधार के अधार पर अनुदान रासी किसान के बैंक आते में जारी की जासके भायो इस wave में यदि कोई और जानकारी चाहिए तो जिला उद्दान अधिकारी कारियाले के नंबर वए उनके ब्लोक लेवल पर जो कारियाले हैं उनके सभी के नंबर स्क्रीन पर दिये गए हैं उन अंबरों पर समपर्ख करके आप और अधिक जानकारी इस समळमद में प्राप्त कर सकते हैं दोस्तो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्स्राइब कर दीजिएगा वीडियो को लाइक जरूर करक कीजिएगा धन्यवाद